कैसे हैं आप सब लोग आई होप सब बहुत अच्छी होगे तो इसमी आपको क्या चैयी होगा तो सबसे पहरे मैंने लिए है और इसमें आपको दो ऐसे अलग-अलग क्ले मिल जाएगी एक यह वाइट कलर की और इन दोनों को मिक्स करके आपको एक अच्छा स्मूध सा डो रेडी कर लेना है और एक अच्छा सा स्मूध डो रेडी होने के बाद आप इनको जिस भी शेप में बनाएंगे यह उसी शेप में बहुत अच्छे से बन जाएंगे जो भी शेप का आपको फ्रीज मेंगरेंट बनाना है वो बन जाएगा और बहुत जल्दी ड्राइब होते हैं यह तो आप थो बना सकते हैं तो यह वाला डियावाई मैं अपने बच्चे के लिए अपने बेटे के लिए क्यूंकि उसने ही बोला कि मुझे यह कुछ बनाना है तो फिर बोलता है कि आप मुझे इमोजी बना कि दीजिए तो स्माइल ली आते हैं वह तो मैं यहां पर वही बना रही हूं इसके बाद भी मैंने कुछ अलग-अलगत तरह कि जो फ्रीज मैंगनेट हैं वह बनाई है और फिर उन पर कलर किया है तो आप लोग वीडियो को देखते जाईए तो आपको समझ में आ जाएगा कि मैंने कौन-कौन सी जो फ्रीज मैंगनेट हैं वह है। झाल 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 और ऐसे ही मैंने कुछ अलग अलग शेप की बना ली है जैसे की एक ये फ्राइंग पैन बनाया है जिसमें ओमलेट है और ये स्माइली और ये आइस क्रीम तो अभी इनको हम कलर करेंगे और इनको जैसे ही मैंने बनाया तो पहले ड्राय होने के लिए रख दिया था एक दो अब इन पर हम करेंगे कलर तो यहां पर मैंने एक्रेलिक कलर लिये हैं वही मैं इन पर कर रही हूं अब इस पर दूब आप अब आप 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 अब आप आप झाल झाल तो सारे ऐसे हमें कलर कर लेना है अब लेना हमें मैगनेट मेरे पास घर पे रखी हुई थी ये मैगनेट लिए बट ये चिपक अच्छे से नहीं चिपक रही थी फ्रीज के तो आप देख सकते हैं कि सारे हमारे जितने भी मैगनेट हमने बनाए थे फ्रीज मैगनेट वह एक दम रेडी है और बहुत ही सुंदर लग रहे हैं पर लगाने के बार्द तो यह था मेरा आज का भोती ईजी सा डियाई वाई वीडियो आई होप आपको अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक एंड शेटर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना और मिलते हैं अब हम नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए झाल झाल झाल